नमस्कार दर्शकों, हमारे मेहमान के इस एपिसोड में आपका स्वागत है। जैसा कि आप जानते हैं कि हर बार हमारे साथ कोई ना कोई नई शख्सियत होती है। इस बार हमारे साथ जम्मू प्रोविंस के इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस जनाब Danish Rana साहब स्टूडियो में मौजूद हैं और हम इनसे पूछेंगे और दर्शकों के जो सवाल हैं वो भी इनसे पूछेंगे कि किस तरीके से ये पुलिसिंग को और सुचारू रूप से बनाना चाहेंगे, पीपल फ्रेंडली बनाना चाहेंगे और आज जो हमारे इस कठुआ और सांबा में जो इन्फिल्ट्रेशन हुई है उसको किस तरह से रोकथाम करके उन लोगों के इरादों को नस्ते नाबूद करेंगे। जी Danish Rana साहब, आपका हमारे स्टूडियो में स्वागत है।
Thank you, thank
sir, सबसे पहला प्रश्न मेरा ये है कि क्या नज़रिया रखते हैं, क्या विजन रखते हैं आप कि पुलिसिंग में इस समय खासकर जम्मू प्रोविंस में किस तरीके से और सुधार लाने की ज़रूरत है?
you. देखिए, सबसे पहले पुलिस को मैं एक सर्विस के रूप में देखता हूँ। हमारा जो पहला एम जो होना चाहिए वो ये है कि हम लोगों ने एज पुलिसमैन सर्विसेज जो हैं वो लोगों को प्रोवाइड करनी है।
जी।
चाहे वो क्राइम का मसला हो, चाहे वो किसी की वेरिफिकेशन हो, चाहे वो सेंस ऑफ सिक्योरिटी हो, चाहे वो हमारी जो बहनें हैं उनके मसले हों।
जी।
तो हमारा जो सबसे पहला फ़र्ज़ बनता है वो हमने ये देखना है कि पुलिस एक फ़ोर्स ना होते हुए एक सर्विस जो है वो हमने लोगों को प्रोवाइड करनी है।
मतलब आप छोटे शब्दों में ये कहना चाहते हैं कि पीपल फ्रेंडली होना बहुत ज़रूरी है, सबसे पहली सोच आपकी ये है।
बिल्कुल बिल्कुल। एक पुलिस अफसर के लिए कामयाबी की सीढ़ी अगर उसको चढ़नी है तो उसके लिए सबसे ज़रूरी है कि उसको पब्लिक फ्रेंडली होना ही पड़ेगा।
जी बिल्कुल। जी Danish Rana साहब, एक और अहम सवाल आपसे ये पूछना चाहूँगा कि जिस तरीके से आपने कहा कि पीपल फ्रेंडली होना बहुत ज़रूरी है, लेकिन लोग जो हैं उनके जहन में थोड़ी सी कहीं ना कहीं वो कटौती रहती है कि पुलिस स्टेशन जाना है, ये होना है, इन चीज़ों को दूर करने के लिए क्या आपने सोच रखा है कि लोगों के जहन से इस चीज़ को हटाया जाए, डर जो एक?
आपकी बात से मैं सहमत हूँ कि लोगों में आज भी कई बार ऐसा देखा जाता है कि एक रिलक्टेंस जो है वो रहती है पुलिस स्टेशन जाने के लिए या पुलिस को अप्रोच करने के लिए।
जी।
तो अगर ऐसा एक इम्प्रेशन पुलिस के बारे में है तो मुझे लगता है कहीं ना कहीं इसमें कुछ ना कुछ सदाकत भी जो है वो ज़रूर होगी।
जी।
हो सकता है कि हमारा एटीट्यूड जो है वो जनता के प्रति उतना फ्रेंडली नहीं रहा या उसमें और सुधार लाने की ज़रूरत है।
जी।
तो मैं इसको इस नज़रिए से देखता हूँ कि हम लोगों को, मैं अपने सबॉर्डिनेट्स को ख़ास तौर पर कटिंग एज लेवल जो कि हमारा पुलिस स्टेशन है, हमेशा वहाँ कहता आया हूँ कि हम लोग we have to be responsive to the people.
Ji.
Police station में हमारे पास जो लोग आते हैं, जो साहिल हमारे पास अपनी शिकायत लेकर आते हैं, हो सकता है उसमें उनकी इग्नोरेंस हो, उसमें कोई ऐसा क्राइम हमें नज़र नहीं आता हो, लेकिन हमको एक एरोगेंस जो है वो नहीं दिखानी है।
दिखानी है।
हमको एक पोलाइट, एक सॉफ्ट अप्रोच जो है उसको अपनानी है।
जी जी राणा साहब, जैसा कि पिछले दिनों अभी होम डिपार्टमेंट की ग्रांट भी हुई और मुफ्ती साहब ने एक बड़ा स्पष्ट उत्तर दिया उस ग्रांट्स के दौरान, जो हमारे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर हैं, उन्होंने कहा कि एक मछली जो है वो पूरी तालाब को गंदा करती है, जिसके कारण सबकी बदनामी होती है। तो इन चीज़ों पे नकेल कसने के लिए कुछ ऐसा कोई विंग या कोई ऐसी सिस्टम को तैयार किया गया है कि कोई ऐसी चीज़ें हैं वो एक ट्रांसपेरेंट तरीके से रहे, कोई प्रॉब्लम ना हो?
बिल्कुल, जैसा आपने कहा, अंग्रेज़ी में उसको एब्रेशंस हम कहेंगे कि जिस तरह सोसाइटी में कुछ बुरे लोग हैं, मैं मेरा अपना ये व्यक्तिगत दृष्टिकोण ये है कि मैक्सिमम लोग जो हैं वो अच्छे होते हैं, लेकिन सोसाइटी में, किसी ऑर्गेनाइजेशन में, किसी डिपार्टमेंट में कुछ बुरे लोग जिसको हम ब्लैक शीप कहेंगे वो भी होते हैं।
मानना है। जी।
उसी प्रीमाइस पर पुलिस में भी कुछ ऐसे लोग शायद होंगे, इनके ख़िलाफ़ एक्शन जो है हम डिपार्टमेंटली भी लेते हैं।
जी।
और हमारा जो एक हायरार्की जो है पुलिस की के महकमे में, उसका सबसे बड़ा मकसद यही है कि हम लोग हर लेवल पर जो है एक सुपरविजन जो है वो हम रखें। इसलिए आपके you have layers of police officers जो कि अपने सबॉर्डिनेट्स की जो कार्रवाई है उसको बड़ी गौर से उसको देखते हैं।
जी।
इसके अलावा हमारा एक इंटरनल विजिलेंस का मैकेनिज़्म है।
जी।
अगर किसी के ख़िलाफ़ शिकायत आती है, मैं आज आपको इन्फॉर्म कर दूं इस मीडियम से कि आज ही का एक इंसिडेंट है, एक विजिलेंस ने हमारे एक एएसआई को, शायद वो कोई ब्राइब की डिमांड कर रहा था, उसको आज पकड़ा है। ये अभी दो घंटे तीन घंटे पुरानी बात है। तो हम लोग कभी भी हमें हमें अगर ऐसी शिकायत आती है तो हम उसको डिपार्टमेंटल एक्शन उसके ख़िलाफ़ लेते हैं, हम इंक्वायरीज इनिशिएट करते हैं और एक बड़ा स्ट्रॉन्ग मैसेज हम देना चाहेंगे कि इस टाइप की चीज़ों को हम टॉलरेट करने को तैयार नहीं हैं।
तैयार नहीं है। जी, इसी के साथ जुड़ा हुआ राणा साहब ये क्वेश्चन है जो कि आज हमने ग्रांट्स में भी सुना और काफ़ी देर से भी सुनते आ रहे हैं कि मॉडर्न पुलिस स्टेशन बन रहे हैं, तो उन मॉडर्न पुलिस स्टेशन से आम आदमी को क्या सुविधाएं प्राप्त होंगी जिससे उसकी सुनवाई जो है इमीडिएट की जाए?
देखिए, मॉडल पुलिस स्टेशन जो है उसके दो पहलू हैं। पहला तो ये है कि इंफ्रास्ट्रक्चर पॉइंट ऑफ व्यू से हम लोग वहाँ पे आज जितने मॉडर्न गैजेट्स हैं वो हम उनको प्रोवाइड करेंगे, चाहे वो हमारी बिल्डिंग हो, चाहे वो हमारे गैजेटरी हो, कंप्यूटर्स हों, चाहे वो आधुनिक जो हमारे कम्युनिकेशन के तरीके हैं वो हों।
जी। जी। जी।
तो एक हिस्सा इसका जो है वो इंफ्रास्ट्रक्चर का है।
जी।
इससे भी ज़्यादा इम्पोर्टेंट ये है कि हम लोग पुलिसिंग को अप्रोच कैसे करते हैं। I I feel that is more important.
जी।
वही चीज़ मैं आपको कह रहा हूँ कि एक एटीट्यूडनल चेंज जो है वो लाने की बड़ी सख्त सख्त ज़रूरत है, ताकि पुलिस को एक फोर्स के रूप में नहीं, एक सर्विस के रूप में देखा जाए,
बड़ी सख्त ज़रूरत है, एक हेल्पर के रूप में देखा जाए जो कि आपके हमेशा हेल्प करने के लिए तैयार है।
बिल्कुल।
जी, एक और चीज़ आपसे ये जानना चाहेंगे कि जिस तरीके से honourable prime minister of India Narendra भाई मोदी ने एक सभा में कहा, मैं ये चाहता हूँ कि लोग बच्चों के हाथ में जो जम्मू कश्मीर में, खासकर कश्मीर में गन नहीं, मैं एंड्रॉयड फ़ोन देखना चाहता हूँ, और उस एंड्रॉयड फ़ोन के तहत क्या किस तरीके से क्या पुलिसिंग में और सुधार हो सकता है?
ठीक,
लोग अपनी कंप्लेंट्स जो हैं, जो पीछे हमने सुना भी था कि एक एसएमएस विंग खोला गया है, उसको एक्टिवेट किया गया था, क्या उसके तहत भी कुछ कंप्लेंट्स आई?
बिल्कुल बिल्कुल। हमारे पास जो भी सोशल मीडिया आज एक बड़ा ही पावरफुल एक टूल है, not only for dissemination of information but एक ग्रीवेंस रिड्रेसल के लिए भी I think इसको यूज़ करना जो बड़ा ज़रूरी है।
जी बिल्कुल। जी।
हम लोग इन चीज़ों को बहुत इनकरेज करते हैं। हर लेवल पर हमने, चाहे वो व्हाट्सएप ग्रुप्स हों, चाहे वो फेसबुक पे हमारे पेजेस हों, चाहे मैं अपना ही नंबर कहीं सर्कुलेट करूं कि people can directly approach me, किसी के ख़िलाफ़ कोई कंप्लेंट है, तो इन चीज़ों को मॉडर्न टेक्निक्स जो हैं उसको अप्लाई करना बड़ा ज़रूरी है, क्योंकि ये दौर जो है ये टेक्नोलॉजी का दौर है, कम्युनिकेशन का दौर है।
बिल्कुल।
तो ऑब्वियसली इससे हमें एक तो जनरल पब्लिक के करीब पहुंचने का मौका मिला है और सेकेंडली हम लोगों की अपनी भी जो एफिशिएंसी है इस सोशल मीडिया से ज़रूर बढ़ी है।
जी बिल्कुल। जी, ये तो रहे पुलिसिंग के। अब मैं अहम सवाल एक और आपसे पूछना चाहूँगा राणा साहब, जो कि पिछले दिनों में इन्फिल्ट्रेशन हुई और बॉर्डर से हमारे जवानों ने उनके इरादों को नस्ते नाबूद किया, चाहे क्लब होके वो एक्शन हुआ, तो क्या लगता है कि अब इन पे नकेल लगाने के लिए किस तरीके से जम्मू कश्मीर पुलिस कदम उठा रही है?
इन्फिल्ट्रेशन के तरीके जो हैं बदले गए हैं, उसके रूट्स जो हैं आजकल बदले गए हैं।
जी।
कन्वेंशनली कुछ और डिस्ट्रिक्ट्स हमारी ऐसी होती थी जो they were notorious for infiltration, but of late हमने देखा है पिछले दो साल तीन साल में कि जो अटेम्प्ट्स हैं आज वो ओवरनाइट इन्फिल्ट्रेशन की अटेम्प्ट्स होती हैं, ताकि रात को वो निकल कर they can come on the highway और कोई सिक्योरिटी इंस्टॉल इंस्टॉलेशन हो तो उसको वो निशाना बनाकर अटैक कर सकें।
जी। जी।
तो इस चीज़ को टैकल करने के लिए जो हमने मेजर्स लेने हैं वो भी उसी तरीके के हैं। तो हमने आपका इशारा जो लास्ट अटैक हमारा हुआ राजबाग में शायद उस तरफ था, उसको हमने एनालाइज़ किया, हमने उसका रूट जो है वो पूरा तैयार किया और इसके बाद हमारी जॉइंट ब्रेनस्टॉर्मिंग हमारे सेशंस हुए जिसमें जो बाकी स्टेक होल्डर्स हैं उनको भी हमने अपने साथ ऑन बोर्ड लिया और जो इसमें इसमें कदम उठाने हैं वो हम उठाएंगे और चाहे वो जनरेशन ऑफ इंटेलिजेंस हो, चाहे वो एक बड़ा इम्पोर्टेंट एस्पेक्ट इसका ये भी है कि हम लॉजिकल इन्वेस्टिगेशन कर लें जो इंसिडेंट्स हुए हैं, ताकि हम इस तरह की चीज़ को है वो नेक्स्ट टाइम हम अवॉइड कर सकें।
जी। उसी तरफ था, अवॉइड कर सके। इसमें तो कोई दूसरी राय नहीं है Danish Rana साहब कि जो राजबाग में उन्होंने अटैक किया और जिस जगह पे अटैक किया वहाँ बहुत बड़ी कैजुअलिटी हो सकती थी, लेकिन हमारी जम्मू कश्मीर पुलिस ने इतनी मुस्तैदी से उनके इरादों को नस्ते नाबूद करते हुए, कोई कैजुअलिटी ना होते हुए भी बड़े अच्छे तरीके से सिस्टम को ठीक रखा और उनके इरादों को नस्ते नाबूद किया। जी, इसी के साथ एक और चीज़ आपसे जुड़ी हुई पूछना चाहता हूँ। ये हमारे जवान भी जो हैं जम्मू कश्मीर पुलिस के, वो आपकी आवाज़ को सुन रहे हैं और हमारे दर्शक भी सुन रहे हैं। देखिए, जहाँ भी कोई प्रॉब्लम होती है वहाँ खासकर जम्मू कश्मीर में जम्मू कश्मीर पुलिस, किसी के घर में कोई लड़ाई होगी तो जम्मू कश्मीर पुलिस इन्वॉल्व है, कहीं इन्फिल्ट्रेशन हो गई तो जम्मू कश्मीर पुलिस इन्वॉल्व है, कहीं एजिटेशन हो गई तो जम्मू कश्मीर पुलिस इन्वॉल्व है। लेकिन जम्मू कश्मीर पुलिस के जवानों का वेलफेयर जो है एज़ कंपैरिजन टू सीआरपीएफ वो बहुत कम है। तो क्यों? वो भी तो दिन रात मेहनत करते हैं, कोई डोडा से आके कठुआ में बैठा है, कोई श्रीनगर से आके बांडीपुरा से आके लखनपुर पे लगा हुआ है। तो आप जम्मू प्रोविंस के रहनुमा हैं, इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस हैं, ये आपसे जानना चाहते हैं कि इन इनके लिए भी आपकी आवाज़ जो है पीएचक्यू तक जानी चाहिए ताकि इनको भी आ, कुछ मिले।
अब बड़ा अहम सवाल आपने उठाया, क्योंकि जो जवान की वेलफेयर है, हमारी ओवरऑल जो एफिशिएंसी जो है, जो हमारी आउटपुट है, वो इसी पे डिपेंड करेगा कि हम लोग अपने जवान को कितना अच्छी तरह से रखते हैं।
जी।
और ये बड़ी एक नेचुरल सी एक ह्यूमन टेंडेंसी है कि हम लोग अच्छा इन्वायरमेंट जो है वो ढूंढते हैं रहने के लिए, काम करने के लिए।
जी।
तो हालांकि मैं आपकी इस बात से सहमत नहीं हूँ कि सीआरपी का बहुत बेहतर है और हमारा नहीं है। हम लोगों ने भी कई ऐसे, हम कंपैरिजन ना करें तो बेटर होगा, नेचर ऑफ ड्यूटीज़ भी अलग हैं और कई चीज़ें और हैं, बट हम लोगों ने कई कदम इसमें उठाए हैं वेलफेयर एक्टिविटीज़ में।
मतलब एज कंपैरिजन जी।
हमारा जो हाउसिंग पार्ट है वो बड़ा ज़्यादा इम्प्रूव हुआ है ओवर द ईयर्स. आज भी कमियां पेशियां हैं, मैं उस बात से इनकार नहीं करूंगा, और उसमें जो भी हमें कदम उठाने हैं हम उठाएंगे, उठा भी रहे हैं, और it will take some time, लेकिन हम लोग बड़ा मजबूत इरादा रखते हैं कि हम अपने जवान को जो है हर तरह की जो सहूलियात हैं वो हम उसको दे सकें।
जी। जी, इसी के साथ एक और जुड़ा हुआ पॉइंट ये है कि जिस तरीके से आपकी चौकीज़ या पुलिस स्टेशंस हैं, वहाँ रहने के लिए जवानों के लिए अप्रोप्रिएट जगह भी नहीं है, क्योंकि अगर आप कोई आपका चौकी अफसर रात को कोई 10 या 11 या 12 बजे कोई ऐसा इंस्टांस होता है, उसको भी सोने का हक है, उसको भी रेस्ट करने का हक है, वो अपने घर में बैठा है, घर उसका दो किलोमीटर की दूरी पे है, जब तक वो वहाँ तक वहाँ पे पहुँचता है तो कोई ना कोई ऐसी अनहोनी घटना अंजाम हो चुकी होती है। तो क्या ऐसा नहीं है कि अंदर ही उनके लिए एक प्रोवाइड किया जाए?
अंदर बैरक्स हमारे मैक्सिमम जो इंस्टॉलेशंस हैं उसमें हैं।
जी।
कुछ हमारी मेक शिफ्ट चौकीज़ हैं जो कि सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से हमने बनाई या फिर कभी नीड बेसिस पे हमने बनाई, हो सकता है वो अभी हमारी अपनी पुलिस बिल्डिंग्स ना हो, they are being housed in certain different buildings, तो उसमें शायद कहीं कमी पेशी हो।
जी। जी।
But otherwise more और लेस हमारे पास इतनी भी बुरी हालत नहीं है कि कोई रहने की जगह नहीं है।
जी।
बट जो सैंक्शनड पोस्ट्स हमारी हैं या पुलिस स्टेशंस हैं, वहाँ पर इनका इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो बैरक्स या कम्युनिटी लंगर्स वगैरह उसकी जो फैसिलिटीज़ हैं वो अवेलेबल हैं। बट आपका ये भी कहना दुरुस्त है कि कुछ मेक शिफ्ट नाकाज हो सकते हैं या कुछ ऐसी हमारी मेक शिफ्ट पोस्ट्स हो सकती हैं जिधर थोड़ी बहुत कमी पेशी हो।
जी।
इसमें कई जगह हमने लैंड एक्विजिशन जो है वो की है और नई बिल्डिंग्स जो हैं वो वहाँ पे बनी हैं, और जिधर नहीं है तो वहाँ पे भी हम लोग प्रोसेस कर रहे हैं कि इनको किस तरह से ये हाउसिंग वगैरह जो है प्रोवाइड की जाए।
जी। कर रहे हैं। जी Danish Rana साहब, समय की नज़ाकत को देखते हुए एक आखिरी प्रश्न आपसे पूछना चाहूँगा। हालांकि प्रश्न तो बहुत हैं पुलिसिंग के रिलेटेड, लेकिन समय की कमी के कारण एक आखिरी प्रश्न आपसे ये पूछूंगा और बड़ा अहम प्रश्न है क्योंकि ये पूरी रियासत जम्मू कश्मीर का ही प्रश्न है। कई मंत्री भी हमारे पास आए तो उन, उनसे भी हमने यही पूछा। आज हमारी जो नौजवान पीढ़ी है वो नशे की ओर डाइवर्ट हो रही है और डेवलपमेंट की तरफ, एम्प्लॉयमेंट की तरफ उनका ध्यान नहीं रहा। इन चीज़ों पे नकेल लगाने के लिए, क्योंकि अल्टीमेटली अगर मंत्री से भी पूछा जाएगा, किसी कैबिनेट मिनिस्टर से भी पूछा जाएगा, तो इन्वॉल्वमेंट पुलिस की ही रहती है। तो किस तरीके से इन चीज़ों पे नकेल कस के आप नौजवान पीढ़ी, क्योंकि नौजवान पीढ़ी हमारी सेकंड लाइन है, तो उनको अच्छाई के रास्ते पे, कामकाज के रास्ते पे लाएंगे?
बड़ा अहम सवाल है। आज जोन में ज्वाइन करने के बाद या इससे पहले भी ये मेरी जानकारी में था कि ड्रग एडिक्शन का जो मेनस है वो आज हमारे यूथ में काफ़ी हद तक एक पॉइज़न की तरह फैल चुका है।
जी।
इसको हम लोग बहुत सीरियसली लेने वाले हैं, ये मेरी एक प्रायोरिटी रहेगी। इसके दो तीन पहलू हैं। एक तो सबसे पहले तो यही है कि हम लोग जो ड्रग्स सप्लाई करने वाले हैं उनको आइडेंटिफाई करके उनके ख़िलाफ़ एक्शन ले लें। हो सकता है कुछ हमारी नेबरिंग स्टेट्स से अंदर आ रहा हो।
जी।
दूसरा पहलू इसमें यह है कि ड्रग एडिक्ट जो है उसको काउंसलिंग की अगर ज़रूरत है तो उसके लिए भी हम लोग तैयार हैं। उसको अगर रिहेबिलिटेशन की ज़रूरत है उसके लिए भी हम तैयार हैं। आपकी जानकारी के लिए मैं बता दूं कि हमारा एक ड्रग डी एडिक्शन सेंटर जो है वो जम्मू कश्मीर पुलिस जो है उसको रन कर रही है।
जी।
उसको मैं फिर से एक बार देख के उसको रिव्यू करके उसको हम और ज़्यादा और भी उसको ज़्यादा हम इक्विप करेंगे ताकि हम अपने यूथ को जो जो कि हमारी एक फ्यूचर इन्वेस्टमेंट है उनको हम गलत रास्ते पे ना जाने दें।
जो कमियां हैं।
और तीसरा इसका बड़ा ही एक इम्पॉर्टेंट और पहलू है कि अगर कभी ऐसे केसेस हमारी नज़र में आते हैं तो हम उसको एक लॉजिकल एंड तक लेकर जाएं।
जी बिल्कुल।
एनडीपीएस हो या फिर आपके बाकी जो प्रोविजंस हैं उसके अच्छी इन्वेस्टिगेशन करके we need to bring people to justice.
इसके साथ ही एक चीज़ और नहीं हो सकती कि क्या जो आपकी इंटेलिजेंस एजेंसीज़ हैं उनकी हेल्प लेके जहाँ से ये मैन्युफैक्चरिंग यूनिट ही चलते हैं उनको ही बंद किया जाए?
हाँ बिल्कुल, अभी मैं इसमें प्री मेच्योरली कुछ बोलना नहीं चाहूँगा, but to to the best of my knowledge ऐसा मैन्युफैक्चरिंग यूनिट मेरे ख्याल में जे एंड के में नहीं होगा मेरे ख्याल में।
काम चल रहा है। जी नहीं नहीं, ये हमें भी कि बाहर से जो नेबरिंग स्टेट से है।
I I will have to see that. But neighbour neighbouring neighbouring states में ड्रग्स जो है खास करके पंजाब और हिमाचल वगैरह में इधर काफ़ी ज़्यादा ये मेनस है।
जी।
तो इसमें अगर हमें इंटर स्टेट की कोई कोऑर्डिनेशन की ज़रूरत होगी, जो हमारे साथी पंजाब में हैं जो उनकी भी हम मदद लेंगे। लेकिन ये आपकी बात बिल्कुल दुरुस्त है कि we have to nip the evil in the in the bud.
Yes.
तो उसलिए हम जो manufacturing units if at all there are existing, हम लोग उसके ख़िलाफ़ सख्त एक्शन लेंगे।
जी जी Danish Rana साहब, आपको हमारे दर्शकों ने सुना। अगर आप कोई उनको जम्मू प्रोविंस की जनता को अगर अपना कोई संदेश देना चाहते हैं तो ज़रूर आपकी जनता आपसे संदेश सुनना चाहेगी।
जनता के लिए मेरा एक बड़ा छोटा सा संदेश यही रहेगा कि आप लोग पुलिस में यकीन रखें, हम लोग आपकी सिक्योरिटी के लिए हैं, हम लोग क्राइम जो है हमारी सोसाइटी में उसको दूर करने के लिए हैं। आप लोग हमसे ताउन कीजिए और ख़ास करके जो सिक्योरिटी रिलेटेड इश्यूज़ हैं उसमें आप लोग हमारे हमारी आंखें और हमारे कान हैं, और किसी भी तरीके की आपकी जानकारी में कोई ऐसी चीज़ आए तो आप हमें इन्फॉर्म कीजिए।
शाना बशाना साथ देंगे।
हम लोग आपके लिए हमेशा तैयार हैं, चाहे वो मेरे एस एच ओज़ हैं, एस डी पी ओज़ हैं, एस पीज़ हैं, हर लेवल पर हम लोग आपकी मदद करने के लिए तैयार हैं।
एक चीज़ और पूछना चाहूँगा कि पुराने कुछ समय पहले यहाँ एसएसपी थे आनंद जैन, उन्होंने काफ़ी हद तक यहाँ ना इस ड्रग्स को रोकने के लिए नाका सिस्टम स्टार्ट किया था और उससे जैसे चेन स्नैचिंग का उस टाइम बड़ा बोलबाला था और वो वही लोग करते थे क्योंकि उनके पास पैसे नहीं होते थे तो वो चेन स्नैचिंग।
यस,
तो नाका सिस्टम से क्या रहता था कि काफ़ी हद तक वो लोग जो है वो एक ट्रैप में आ जाते थे और कहीं ना कहीं आ जाके वो फंसते थे और इस चीज़ पे नकेल लगाई गई थी। तो क्या इन चीज़ों को भी थोड़ा सा रिफॉर्म्स नहीं करना चाहिए?
हम लोग जो करेंगे आप लोग उसको फील्ड में देखेंगे, तो मुझे नहीं लगता कि आप मुझे ये डिटेल में बताना यहाँ पे ज़रूरी है, बट जो भी मेजर्स लेने की ज़रूरत है हम लोग लेंगे।
जी बिल्कुल। जी, जो इम्पोर्टेंट मेजर्स हैं वो लिए जाएंगे।
Absolutely,
जी Danish Rana साहब, आपका हमारे स्टूडियो में आने के लिए धन्यवाद।
thank you so much.
दर्शकों, ये थे हमारे जम्मू प्रोविंस के इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस जनाब Danish Rana साहब, और हमने इनसे ये जाना कि किस तरीके से ये क्राइम, इन्फिल्ट्रेशन और लोगों के साथ पीपल फ्रेंडली होंगे। और इन्होंने बड़े स्पष्ट शब्दों में कहा, पुलिस जो है बिना लोगों के साथ के नहीं चल सकती और लोगों को भी चाहिए कि पुलिस पे विश्वास करके हमारा साथ दे, तभी हम सोसाइटी से क्राइम को ख़त्म कर सकते हैं। और रही बात इन्फिल्ट्रेशन की, तो आज थोड़ा सा इन्फिल्ट्रेशन का उन्होंने यू टर्न लिया है, लेकिन हम उस पर सतर्क हैं और हम उनके इरादों को नस्ते नाबूद करेंगे। वो चाहे कुछ भी सोच के यहाँ आए, हम उनको कोई भी ऐसा काम नहीं करने देंगे जो उनका इरादा है, और उनके इरादों को इमीडिएट से इमीडिएट नस्ते नाबूद किया जाएगा और हमारी जो बॉर्डर लाइंस हैं उनको भी टाइट किया जाएगा, काफ़ी हद तक उसमें सुधार लाया जाएगा। दर्शकों, इसी के साथ आपसे विदाई लेते हैं। अगली बार इसी समय फिर हाजिर होंगे, तब तक के लिए नमस्कार।